कई बार हमारे जीवन में ऐसा होता है कि हम जब कहीं जाते हैं तो अपने आप को बहुत कम तौलते हैं। अपने आप को लगता है कि मैं बहुत कम हूँ, मैं बहुत पीछे हूँ। पर आज आज की स्टोरी बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत हिम्मत बढ़ने वाली है आपकी। एक बार एक शहर में एक मंदिर का निर्माण हो रहा था। उस मंदिर के लिए बहुत से लोग चंदा दे रहे थे, दान दे रहे थे। एक rickshaw चालक रोज सोचता कि मैं भी कुछ दान करूं, मेरा भी कुछ अंश ईश्वर के काम में आ जाए, मेरा भी कुछ योगदान हो जाए। इस इच्छा से वह रोज मंदिर जाता, पर वहाँ हजारों और लाखों की पर्ची कटवाते देख वो पीछे से ही लौट आता, उसकी हिम्मत ना होती। आज मंदिर में दान देने का आखिरी दिन था। मंदिर लगभग तैयार हो चुका था। कल मूर्ति स्थापना का दिवस था। rickshaw मान ने देखा और अपने जेब में पड़े 50 रुपए की नोट को छू कर टटोला और बहुत ही हिम्मत जुटाकर वो आखिर पहुंच गया उस काउंटर पर जहां दान के पैसे जमा हो रहे थे। वह दान काउंटर पर पहुंचा और अपनी जेब से 50 रुपए निकालते हुए मंदिर समिति के कर्मचारी की तरफ बढ़ाते हुए बोला, भैया ये 50 रुपए अगर ईश्वर के काम में जमा हो जाते तो। अभी वो अपनी बात पूरा भी नहीं कर पाया था कि मंदिर समिति के कर्मचारी ने उसके हाथ में 50 रुपए की नोट देखकर मुंह बिचकाते हुए कहा, इतने थोड़े से दान की रसीद नहीं कटेगी। तो रिक्शावान ने बोला, कोई बात नहीं, आप ऐसे ही जमा कर लीजिए। मंदिर समिति के कर्मचारी ने मन मसोसते हुए उसके हाथ से 50 रुपए ले लिए और अपने कुर्ते की जेब में डाल लिए। और रिक्शावान बड़े खुशी से और बहुत ही उत्साह से वो वापस चला आया कि शुक्र है आज मैं अपने मन का कुछ कर तो पाया। दूसरे दिन मंदिर में काफ़ी भीड़ थी। सबसे बड़े दानदाताओं का नाम अलग से लिखा हुआ था, जिन्हें मूर्ति स्थापना के बाद सम्मानित भी होना था। काफ़ी चहल पहल थी। मंदिर के पुजारी भी आ गए और लाल वस्त्र में ढकी हुई मूर्तियां भी आ गईं। अब उनको वहाँ पे एक एक करके स्थापित किया जाने लगा। जब भगवान की मूर्ति स्थापित करने की बारी आई तो भगवान की मूर्ति का जो मुकुट था वो बहुत ढीला था, वो ठीक से सेट ही नहीं हो रहा था उस मूर्ति पर। अब सब परेशान थे कि क्या किया जाए। मूर्ति का चेहरा मुकुट से पूरा ढका जा रहा था, इसलिए ऐसे वो मूर्ति को स्थापित नहीं किया जा सकता था और नया मुकुट बनने में काफ़ी टाइम लगता। लोग परेशान हो रहे थे, समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें। इतने में किसी ने बोला, कारीगर को बुलाओ और थोड़ा उससे समझो। कारीगर बोला, मूर्ति के मुकुट में बस एक छोटी सी टेक लगने की देर है, टेक लगते ही मुकुट अच्छे से मूर्ति पे सेट हो जाएगा। सब लोग ने बोला ठीक है, फिर वो टेक ले आओ, तो कितने रुपए में आएगा? उसने बोला 50 रुपए में। मंदिर परिसर का जो कर्मचारी था उसने अपनी जेब से उस रिक्शेवान के द्वारा दिया गया 50 रुपया निकालते हुए उसे दिया और वो कारीगर एक छोटी सी टेक ले आके लगा दिया। टेक लगते ही इतना बढ़िया मूर्ति में वो मुकुट सेट हो गया कि लग ही नहीं रहा था कि कहीं से ढीला भी है। और फिर मूर्ति स्थापित की गई। मूर्ति स्थापना के बाद सभी भक्तों ने भगवान के दर्शन किए। ऐसा लग रहा था जैसे भगवान चाह रहे थे कि जब तक उस रिक्शावान का दिया गया दान हमारे में प्रयोग नहीं होगा तब तक मैं किसी को अपने मुखमंडल का दर्शन नहीं दूंगा। और अब सब बड़े आनंदित थे और बहुत प्रसन्न थे। सही बात है, दिखावा करने के लिए दिए गए लाखों के दान से बहुत बेहतर है कि भाव से दिया जाए। 10 रुपए का दान भी बहुत है। एक छोटा भी दान अगर अच्छे से समर्पण की इच्छा से दिया जाए तो वो पता नहीं कितने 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 करोड़ों के बराबर होता है। तो कैसी लगी आज की ये स्टोरी आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी जिन्होंने सब्सक्राइब किया है लाल बटन दबा के, उनको मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। और आप इसको शेयर कीजिए जिससे हमारा चैनल आगे बढ़ सके। साथ ही अगर आपको अपने पसंद की कोई स्टोरी सुननी हो तो कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा। धन्यवाद।